हेलो दोस्तों, TrekBook India के Engine Oil Bike और Car के लिए इस एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं महेश, आपका होस्ट। 30 साल रिसर्च और डेवलपमेंट में काम करने के बाद मैंने रिज़ाइन किया सो that मैं मेरा सुंदर भारत देश देख सकूं। तो मैं टेक्निकल नॉलेज का उपयोग आपके लिए करना चाहता हूं, तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो Bike और Car के लिए जब भी हम लोग Engine Oil चेंज करने के लिए जाते हैं तो गैरेज में जाते हैं और उसको बोलते हैं Engine Oil चेंज कर दो, बट ये ध्यान नहीं रखते कि भैया Engine Oil उसने जो चेंज किया है एक तो वो करने की ज़रूरत है क्या नहीं है। तो इस वीडियो के अंत में मैं बताऊंगा कि Engine Oil चेंज करना है या नहीं करना है, ये कैसे चेक किया जाए, ये मैं वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ। तो अभी चलो आपने डिसाइड तो कर लिया कि Engine Oil चेंज करना है, तो थोड़ा सा जान लेते कि Engine Oil होता क्या है, उसका स्पेसिफिकेशन क्या हो रहता है और वो स्पेसिफिकेशन का मतलब और इम्पोर्टेंस क्या है, तो सिलेक्ट कैसे किया जाए आपके Bike या Car के लिए। स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट है कि जब आप लोग बोलते हैं कि मैं Bike के ऊपर इंडिया घूम रहा हूँ, भारत देश घूम रहा हूँ मेरा Car लेके, तो जाते हैं आप हिमाचल प्रदेश या लेह लद्दाख में जहाँ बहुत कोल्ड टेम्परेचर होता है और वहाँ आपका गाड़ी प्रॉब्लम में आ जाता है। अब क्यों प्रॉब्लम में आ जाता है? Because अगर मोटरसाइकिल है तो आपने Engine Oil कोल्ड टेम्परेचर के लिए, जो वहाँ का वेदर रहता है बहुत कोल्ड रहता है, ठंडा रहता है, उसके लिए वो सूटेबल अगर नहीं है तो आपका इंजन ज़रूर प्रॉब्लम देने वाला है। सिमिलरली आपका Car है, Car में भी Engine Oil अगर ठंडे हवामान के लिए, या आप राजस्थान चले जाते हैं हीट में मई के महीने में और बोलते हैं मेरे गाड़ी में प्रॉब्लम हो रही है, तो वो क्यों हो रही है? Because engine oil आपने सिलेक्शन बराबर नहीं किया हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप भारत के देश जो है वो बहुत बड़ा देश है और काफ़ी अलग अलग हवामान रहते हैं, काफ़ी ठंडे या काफ़ी गर्म हवामान रहते हैं, तो उसके हिसाब से आपको Engine Oil सिलेक्ट करना ज़रूरी है। तो चलो थोड़ा सा देखते हैं डिटेल्स में कि Engine Oil बनता कैसे है। तो Engine Oil में दो कंपोनेंट रहते हैं, एक बेस कंपोनेंट रहता है जो Mineral Oil रहता है, जो पेट्रोलियम, जब हम लोग पेट्रोल के प्रोडक्ट्स निकालते हैं जहाँ से पेट्रोल डीजल या वाइट पेट्रोल निकलता है, वैसे ही ये बेस ऑयल निकल आता है जिसको बोलते हैं Mineral Oil. तो 70% टू 90% Engine Oil के अंदर ये Mineral Oil रहता है। रिमेनिंग जो होता है रहता है वो एडिटिव्स रहते हैं। तो एडिटिव्स क्यों रहते हैं वो भी मैं बताने वाला हूँ आपको, बट जो बेस रहता है वो Mineral Oil का रहता है, ठीक है। तब देखा हमने, मैंने पहले ही बताया कि Engine Oil का फंक्शन क्या होता है। यहाँ मैंने फंक्शन यहाँ सिर्फ लिखा हुआ है कि वियर कम करता है, हीट निकाल के लेके जाता है आपका। और जैसे मैंने बोला प्योर Mineral Oil हो सकता है जो पेट्रोलियम बेस्ड है या सबसे चीपेस्ट रहता है, सिंथेटिक रहता है जो मैन मेड है जो सबसे कॉस्टलीस्ट रहेगा, और सेमी सिंथेटिक रहेगा जिसके अंदर मिक्सचर ऑफ मिनरल और सिंथेटिक ऑयल रहेगा। सिंथेटिक ऑयल सबसे कॉस्टली रहता है बट सबसे बेस्ट रहता है। क्यों? क्योंकि वो कोई भी टेम्परेचर के लिए काम करने के लिए ट्यून किया जा सकता है। ओके, ये भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। तो सिंथेटिक ऑयल सबसे कॉस्टली है बट सबसे बेस्ट भी है।
मिनरल ऑयल ऑफ कोर्स सबसे चीपेस्ट है, तो अपने को बैलेंस स्ट्राइक करना है कॉस्ट और परफॉर्मेंस का। तो अभी आते हैं एडिटिव्स। तो मैंने जैसे बताया कि जो रिमेनिंग पोर्शन है बेस ऑयल छोड़ के वो एडिटिव्स है। एडिटिव्स क्या है, बहुत ज़रूरी है एडिटिव्स होना। क्यों होना ज़रूरी है? तो पहला बात तो है ये एंटीऑक्सीडेंट एडिटिव्स, ठीक है। अब होते क्या रहता है कि ये जब गाड़ी इंजन चलता है तब कंबशन चैम्बर के अंदर पेट्रोल या डीजल का कंबशन होता है और इंजन काफ़ी गर्म हो जाता है। अब नॉर्मल टेम्परेचर है, अभी मैं पूना में रहता हूँ तो यहाँ तो कुछ एक्सट्रीम टेम्परेचर्स नहीं रहते तो ओके है कोई भी ऑयल। बट अगर आप राजस्थान में है और मंथ ऑफ मे है, ऑलरेडी हीट इतना ज़्यादा है, 47 48 डिग्री पहुँच गया है, आप इंजन, आपका इंजन चल रहा है तो काफ़ी गर्म होने वाला है, ध्यान में रखिए। तो क्या होने वाला है कि ऑक्सीडेशन होने वाला है ऑयल का, जो ऑयल घूम रहा है अंदर तो उसका ऑक्सीडेशन होके वो पूरा जल रहा है, फास्ट जल रहा है। तो इसके लिए एंटीऑक्सीडेंट एडिटिव्स काफ़ी सारे ज़रूरी है। तो आप अगर ऐसे एरिया में गाड़ी चलाने वाले हो जहाँ मई का महीना है, काफ़ी सारी हीट ऑलरेडी है, आप डेजर्ट एरिया में जा रहे हो, तो आपको ध्यान रखना चाहिए कौन सा ऑयल आप इंजन का सिलेक्ट कर रहे हो। हाई डिटर्जेंट डिटर्जेंट एडिटिव्स ये जो रहते हैं, अब ये क्या करते हैं कि देखिए कोई डस्टी एरियाज़ बहुत सारे हैं इंडिया में, तो जहाँ डस्टी एरिया में आपका गाड़ी चलेगा तो ऑब्वियस है कि एयर फिल्टर तो रहता है, बट एयर फिल्टर होने के बावजूद माइक्रो पार्टिकल्स रहते हैं डस्ट के, वो अंदर चले जाते हैं इंजन के, और जब कंबशन चैम्बर में वो चले जाते हैं तो आपका पिस्टन जो है और पिस्टन रिंग्स ख़राब कर देता है। तो इसके लिए ये हाई डिटर्जेंट एडिटिव्स जो रहते हैं वो क्या करते हैं कि ये डस्ट क्लीन करने के काम करते हैं और स्लज बिल्डअप नहीं होने देते इंजन के अंदर, काफ़ी ज़रूरी है। अगेन जैसे मैं बोल रहा हूँ, आप भारत के कौन से एरिया में काम कर रहे हैं, इंजन कौन से एरिया में ज़्यादा चल रहा है, उसके ऊपर आप सिलेक्ट करें कि एग्जैक्टली आपको एडिटिव्स कौन से चाहिए। उसके बाद में है A P I C I four plus coolant additives, ठीक है। अब ये जो है, ये जो अपने इंडियन फ्यूल कंडीशंस के लिए है, उसके लिए ये एडिटिव्स सजेस्ट किया गया है। और फाइनल है anti wear dispersant, viscosity modifiers, friction modifiers. तो ये जो सारे मॉडिफायर्स रहते हैं, ये आपका एनहांस ल्यूब्रिकेशन है, वियर एंड टेयर, फ्रिक्शन कम करने के लिए है, स्लज कंट्रोल के लिए है, विस्कोसिटी मेंटेनेंस के लिए है, टेम्परेचर वेरिएशन के हिसाब से, ठीक है, और ऑक्सीडेशन और करोजन के लिए आ, के कम करने के लिए ये एडिटिव्स रहते हैं। तो ये चारों टाइप के एडिटिव्स परसेंटेज में मिक्स करके ये पूरा Engine Oil बनता है। डिपेंडिंग ऑन मैन्युफैक्चरर और कौन से टाइप का आप Engine Oil सिलेक्ट कर, कर रहे हैं उसके हिसाब से एडिटिव्स कम ज़्यादा होते रहते हैं। तो अभी आप कोई भी Engine Oil का डिब्बा अगर लेंगे तो उसके ऊपर विस्कोसिटी ग्रेड स्पेसिफाई किया रहेगा। मैं एग्जांपल रहा हूँ ले रहा हूँ, 5W30 ऐसा लिखा हुआ है। अभी उसका मतलब क्या है, तो W जो रहता है वो विंटर इंडिकेट करता है, ओके। तो ये साइड जो है ये कूलर साइड है और दूसरी साइड जो है डैश के आगे वाली, ये है हॉट साइड, ठीक है। तो अभी पहले एक समझ लेते हैं कि कोई भी Engine Oil जैसे गर्म होने लगे, ठीक है, ये देखिए ये गर्म होने लगा Engine Oil, तो उसकी विस्कोसिटी जो होती है वो कम होती रहती है। विस्कोसिटी बोलते तो क्या, अभी आप शहद अगर देखेंगे तो शहद अगर आप उसको उंगली में ले लेंगे तो उसको ऐसे एक स्टिकीनेस रहता है, तो उसको हम लोग बोल सकते हैं विस्कोसिटी। तो Engine Oil की जो विस्कोसिटी रहती है, स्टिकीनेस रहता है, तो जैसे वो गर्म होता है वैसे वो थिन होने लगता है, थिनर होने लगता है, बराबर है। कोई भी चीज़ है गर्म करो आप तो, तो उसको थिन होने लगेगी, तो विस्कोसिटी उसकी कम हो जाएगी। वैसे अगर वो कूल हो जाए, सपोज आप कुल्लू मनाली चले जाए जहाँ बर्फ़ है, तो वहाँ क्या हो जाएगा, Engine Oil की विस्कोसिटी बड़ी बढ़ेगी और ऑयल थिक हो जाएगा, ठीक है। तो ये टेम्परेचर से ये कंट्रोल होता है विस्कोसिटी। तो इसके लिए क्या है कि अगर कूल है, सपोज आप लेह लद्दाख कुल्लू मनाली में चले गए और आपका इंजन पूरा ठंडा हो गया है सुबह और आप क्रैंक करते हैं, अब हुआ क्या, अगर उसका विस्कोसिटी ज़्यादा है, थिक है ऑयल, तो इंजन के अंदर जो चेम्बर्स है उसके अंदर जो वो ऑयल घूमने के लिए तकलीफ हो जाएगी ऑयल को। तो इसके लिए क्या चाहिए कि ऐसा ऑयल आपको चाहिए जो कम टेम्परेचर हो तो भी वो थिन हो। तो ओके, ये जो पहला फिगर है ना, ये विस्कोसिटी वाला फिगर है, पाँच है, तो पाँच बोले तो क्या है, ये ज़्यादा थिन ऑयल है, कम टेम्परेचर रहेगा तो ये थिन रहता है। ओके, तो क्या हो जाएगा, आप अगर कोल्डर एरिया में क्रैंक करते हो गाड़ियों को तो ऑयल थिन है, पाँच नंबर है, ध्यान में रखिए, अब दस पंद्रह बीस जैसे वो बढ़ेगा वैसे ऑयल थिक होने वाला है। तो आपका ऑयल थिन है तो इमीडिएटली इंजन के कंपार्टमेंट के अंदर ऑयल घूमना आसानी से चालू हो जाएगा। अभी जैसे इंजन गर्म होता है वैसे आपका रेडिएटर है, तो रेडिएटर इंजन को एक कांस्टेंट टेम्परेचर में रखता है, तो हंड्रेड डिग्री के ऊपर नॉर्मली ये सेकंड फिगर रहता है, या हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर उसका विस्कोसिटी क्या है ये दिखाता है। तो तीस है उसका विस्कोसिटी हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर। तो जैसे ये ऑयल गर्म हो जाएगा उसका विस्कोसिटी थर्टी तक पहुंच जाएगा। अब थर्टी पहुंच जाएगा तो ऑप्टिमम विस्कोसिटी है, आपका Engine Oil घूमने के लिए भी आसानी है, प्लस फ्रिक्शन कम हो जाएगा, वियर एंड टीयर कम हो जाएगा और आपका माइलेज भी अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से ये 5W30 ये नंबर का एक्सप्लेनेशन मैं दे रहा हूँ। अभी विस्कोसिटी देखिए आप, बीस रहेगा, तीस रहेगा, चालीस रहेगा, पचास रहेगा, तो ये थिक हो जाएगा और यहाँ रहेगा थिन। तो जितना कोल्ड टेम्परेचर के ऊपर थिन रहेगा उतना अपने को अच्छा है, और हॉट टेम्परेचर के ऊपर ये मैन्युफैक्चरर रिकमेंड करता है उसका इंजन कैसे ट्यून किया है। तो ये तीस रहना चाहिए, चालीस रहना चाहिए, पचास या बीस रहना चाहिए, ये मैन्युफैक्चरर डिसाइड करता है और आपको वही फॉलो करना है, ध्यान में रखिए। कोई भी दूसरा यूट्यूब का वीडियो देख के you know चालीस या बीस वाला ऑयल सिलेक्ट मत कीजिए, क्योंकि अगर आप सपोज एग्जांपल के लिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप बीस विस्कोसिटी 5W20 ऐसा ऑयल सिलेक्ट करते हैं और आपका इंजन अगर कैपेबल नहीं है तो इंजन का वियर एंड टीयर फास्टर हो जाएगा। या उल्टा आप करते हैं 5W40 या 50 लेते हैं और आपका इंजन उसके लिए ट्यून नहीं है तो इंजन वापस ख़राब होने की संभावना रहती है। तो आप ध्यान में रखिए कि मैन्युफैक्चरर का recommendation is the main control point. आप खुद का दिमाग मत लगाइए उसमें। आपका क्या कीजिए, अभी जैसे ये मेरा Maruti सियास का ये Maruti सियाज का ये मैनुअल है मेरा, और ये मैनुअल के अंदर ये जो Engine Oil है उसने लिखा हुआ है कि आपको कौन सा ऑयल लेना है, S I zero W sixteen. तो यही ऑयल मेरे Maruti सियाज ऑटोमेटिक के लिए मुझे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया सिंपल है, five W, W stands for cold crank viscosity, okay. अब ये फाइव डब्ल्यू स्पेसिफिकली है तो माइनस थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड में भी ये चलने वाला है, विस्कोसिटी फाइव रहने वाला है। और ये थर्टी जो है ये मैंने जैसे बताया हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे भी क्या उसका विस्कोसिटी रहेगा ये इंडिकेट करता है। तो दोनों भी फिगर्स आर इम्पॉर्टेंट. तो मेरे हिसाब से आपको स्पेसिफिकेशन समझ में आया रहेगा। तो अभी देखिए मैं कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ, दो मोटरसाइकिल के एग्जांपल दे रहा हूँ और तीन चार Car के एग्जांपल दे रहा हूँ। पेट्रोल Car और डीजल Car दोनों का मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। जस्ट थोड़ा अगर आपको इंटरेस्ट है तो मैं बताना चाहता हूँ। जैसे अभी हीरो का जो है, हीरो का Splender सबसे ज़्यादा बिकने वाला मोटरसाइकिल है इंडिया में, तो उसके लिए उन्होंने रिकमेंड किया है A P I ten W thirty S L M A two, ऐसा उसका स्पेसिफिकेशन है। ये हीरो के वेबसाइट से मैंने ये फोटोग्राफ उठाया है जिसके ऊपर ये स्पेसिफिकेशन उन्होंने दिखाया हुआ है। तो ऐसे किया है सोसाइटी ऑफ ऑटोमोटिव इंजीनियर्स का ये स्पेसिफिकेशन है, टेन डब्ल्यू थर्टी उन्होंने दिया हुआ है। Again W stands for winter, और टेन डब्ल्यू जब रहता है तो ये minus twenty five degree centigrade में काम करने वाला है, और thirty indicate the viscosity at hundred degree centigrade, ठीक है। तो ये हीरो ने ये डिसाइड किया है कि उनके Splender गाड़ी के लिए ये स्पेसिफिकेशन ज़रूरी है, तो डेफिनेटली आप आ, वही सिलेक्ट करें। आ, आगे का जो नंबर है A P I S L, ठीक है, तो A P I American petrol institute जो है उन्होंने जो स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है वो स्पेसिफिकेशन जो गैसोलीन इंजन्स है जिनको oxidation resistance, deposit protection, wear protection और ओवरऑल हायर टेम्परेचर स्टेबिलिटी मिलता है, तो उसके हिसाब से ये ऑयल सर्टिफाइड है, ऐसे ये बोल रहे हैं। आगे है एम ए टू, अगेन ये जासो का जापानीज ऑटोमोटिव स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन का ये स्पेसिफिकेशन है। जासो के एम ए टू के हिसाब से ये ऑयल उन्होंने स्पेसिफाई किया हुआ है। वो क्या बोल रहा है कि ये oil is suitable for wet clutch motorcycles, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको कोई भी स्पेसिफिकेशन पढ़ना है, मैंने यहाँ दिया हुआ है, एज वेल एज मेरा जो वेबसाइट है ट्रैकबुक डॉट इन, उसके ऊपर ये पूरा आपको प्रॉपर इमेजेस मिल जाएंगे। सिमिलरली Bajaj Pulsar का है ऑयल जो S I twenty W fifty उन्होंने स्पेसिफिकेशन किया हुआ है। अगेन उन्होंने जो ग्रेड दिया है उसका पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ दिया दिया हुआ है। मैं ये पढ़ के नहीं बताना चाहता हूँ, बट ये बताना चाहता हूँ कि ये जो स्पेसिफिकेशन है मैन्युफैक्चरर क्यों देता है, तो उसका जो टिपिकल टाइप है, जैसे वेट क्लच है, ड्राई क्लच है, क्या है, उसके हिसाब से ये सूटेबल ऑयल रिकमेंड करते हैं। ध्यान में रखिए, अभी यहाँ देखिए ये माइनस फिफ्टीन डिग्री सेंटीग्रेड है ये जो ऑयल है बजाज वाला, वेर हीरो वाला ऑयल है minus twenty five degree centigrade है। तो डेफिनेटली आप जब लेह लद्दाख जाएंगे और बहुत विंटर टेम्परेचर में अगर जा रहे हो तो कौन सा गाड़ी आपको तकलीफ देने वाला है आपको ध्यान में आएगा, तो उसके हिसाब से आपको ऑयल चेंज करना है जाने से पहले, ये ध्यान में रखिए।
Honda Honda is one of the highest selling car India का। तो ये होंडा का जो वेबसाइट है उससे मैंने ये Honda City के लिए जो मैनुअल है उसके उस वहाँ से मैंने ये स्नैपशॉट लिया हुआ है। उन्होंने देखिए बोला है अगर माइनस थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड आप जाना चाहते हैं तो आपको zero W twenty, zero W thirty या 5W30 oil select करना है। और अगर आप ये टेम्परेचर जोन में है तो आपको 10W30 is more than sufficient. Again मैंने यहाँ पूरे ऑयल एडिटिव्स क्या क्या है और उसका पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। बट यहाँ देखिए आप माइनस थर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, क्योंकि वो जो ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी स्पेसिफिकेशन है तो माइनस थर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड में भी ये क्रैंकिंग के लिए कैपेबल है। ओके, और ये काफ़ी थिन ऑयल है और ट्वेंटी है तो ध्यान में रखिए हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर भी जाएगा तो भी ये ऑयल थिन ही रहने वाला है। तो ये कौन से कार के लिए सूटेबल है, तो ये उनके वेबसाइट पे जो मेंशन किया है ऐसे मैं बोल रहा हूँ कि होंडा क्या कर रहा है कि ये अभी जो उनके लेटेस्ट कार है, जो अर्थ ड्रीम टेक्नोलॉजी इंजन है उनके, उसके लिए ये इंजन ट्यून किए हैं थिन ऑयल के पे चलने के लिए। ध्यान में रखिए, आप खुद का दिमाग लगा के अगर थिन या थिक ऑयल यूज़ करेंगे और इंजन उसके लिए ट्यून नहीं रहेगा तो आपका इंजन ख़राब होने वाला है। तो मैं अगेन एंड अगेन मैं इंसिस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो आपके मैनुअल के अंदर, आपका मैनुअल देखिए, मैनुअल के अंदर जो मैन्युफैक्चरर ने आपको रिकमेंड किया है वही ऑयल आपको डालना है, खुद का दिमाग नहीं लगाना है, नहीं तो आपका इंजन ख़राब हो जाएगा। भैया तेरह लाख का चौदह लाख का गाड़ी है और दो या तीन हज़ार रुपये का इंजन है, तो आप ब्रांड सिलेक्शन और कौन सा नंबर ले, वो बोलेगा कि सर ये चलता है उसके अंदर। नहीं नहीं, आप पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये बचाने के चक्कर में मत पड़िए, आपको मैन्युफैक्चरर स्पेसिफाइड Engine Oil ही डालना है, क्योंकि वो स्पेसिफिक ट्यून किया है उसके लिए इंजन को। सिमिलरली अभी Maruti Swift Dezire है, सबसे ज़्यादा बिकने वाला गाड़ी है। अगेन उन्होंने भी zero W sixteen oil select किया हुआ है। अगेन मैं बोल रहा हूँ कि ये रिकमेंडेशन Maruti ने अभी अभी चालू किया है, जिसके अंदर के ट्वेल्व का you know सी का इंजन लाइन है ना, उसके अंदर जो स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है उसके लिए ये रिकमेंड करते हैं। तो ध्यान में रखिए, स्मार्ट हाइब्रिड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है तो वही ऑयल यूज़ करना है जो Maruti रिकमेंड कर रहा है। अगेन मैंने ये स्नैपशॉट उनके मैनुअल से लिया हुआ है। देखिए उन्होंने बोला है कि S I zero W sixteen best choice for good fuel economy and good startability in cold weather. तो मैन्युफैक्चरर ही बोल रहा है, ठीक है। हुंडई क्रेटा अगेन सबसे ज़्यादा बिकने वाला गाड़ी है, उनका भी देखिए रिकमेंडेशन ज़ीरो डब्ल्यू ट्वेंटी है। अगेन मैं बोल रहा हूँ कि ये जो डीजल इंजन है अभी, ये टर्बो चार्जर है, तो उसके लिए ये उन्होंने रिकमेंड किया हुआ है। तो अगर आप हुंडई के वेबसाइट पे जाएंगे तो हर गाड़ी के लिए उन्होंने अलग अलग Engine Oil रिकमेंड किए हुए हैं, या आपके मैन्युफैक्चरर मैनुअल में ही देखिए और इसके हिसाब से स्पेसिफिक ट्यून किया रहता है Engine Oil, वही आपको यूज़ करना चाहिए।
थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है बट मैं अगेन वापस वापस इंसिस्ट करना चाहता हूँ क्योंकि लोगों को लगता है कि यार Engine Oil है तो कोई भी डाला तो भी चलेगा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। तो अभी लास्ट पॉइंट पे आते हैं कि आपको Engine Oil का क्वालिटी Bike हो या Car हो चेक कैसे करना चाहिए। तो मैंने यहाँ एक सिंपल एक फोटोग्राफ डाला हुआ है जिसके अंदर ये शहद जैसा दिख रहा है आपको Engine Oil, और ये देखिए कैसे डार्क डार्क होते जाता रहा है। तो क्या करना है कि आपको इंजन थोड़ा सा वार्म करना है, स्टार्ट करना है, क्योंकि ऑयल का सर्कुलेशन होना चाहिए और छोटे छोटे एरिया में Engine Oil जाना चाहिए, सो that वहाँ से Engine Oil का पूरा जो बोलते मिक्सचर अच्छा होना चाहिए Engine Oil का, ठीक है। तो थोड़ा सा आप क्रैंक करें, एक दो मिनट गाड़ी को चलाएं, थोड़ा वार्म अप होने दें, उसके बाद में आप डिपस्टिक निकालें और देखिए मिनी और मैक्स लेवल के अंदर वो ऑयल कहाँ आ रहा है, इंजन बंद करके ऑफकोर्स, हाँ, तो वो मिनी और मैक्स लेवल के बीच में होना चाहिए। अब आपको देखना है ऑयल का कलर क्या है। देखिए इस तरीके का अगर ऑयल का कलर हो या इस तरीके का भी हो तो थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन है, तो ये थोड़ा सा अंबर भी हो जाए तो चलेगा, तो ये ऑयल अच्छा है, चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी अगर ये डार्क ब्राउन हो जाए या ब्लैक हो जाए सपोज इस तरीके से, ठीक है, तो डेफिनेटली ये ऑयल कार्बन डिपॉजिट इसके अंदर चला गया है या कंटामिनेंट्स है इसके अंदर, तो आपको ये ऑयल चेंज करना ज़रूरी है। अगर ये मिल्की वाइट हो गया है सपोज, तो डेफिनेटली क्या हो गया है कि इसके अंदर थोड़ा सा पानी गया है, तो अगर आपका Engine Oil का इंजन का गैसकेट अगर लीकेज हो रहा है, बारिश का पानी अगर अंदर जा रहा है, तो वो मिल्की वाइट हो सकता है। तो आपको क्या करना चाहिए, इमीडिएटली मैकेनिक के पास जाके इंजन अगर लीकेज है तो ये चेक करवाना चाहिए, नहीं तो आपका इंजन ज़रूर ख़राब होने वाला है जल्दी। स्मेल भी देख सकते हैं आप थोड़ा सा आ, कि अगर जला हुआ उसको स्मेल आ रहा है, आप हाथ के ऊपर जाके स्मेल ले सकते हैं, तो भी वो बर्निंग हो गया है ऑयल का, आपको ऑयल चेंज करना ज़रूरी है। या आप फील कर सकते हैं, जब ये ऑयल को आप अगर ऐसा फील करेंगे और उसके अंदर आपको ध्यान में आएगा कि उसके अंदर रफनेस है सपोज, तो इसका मतलब क्या है कि भैया थोड़ा सा एल्यूमिनियम या थोड़ा सा डस्ट पार्टिकल जल के उसके अंदर कार्बन फॉर्मेशन हो गया है, तो आपको ऐसा ऑयल भी चेंज करना ज़रूरी है। और ये भी ध्यान में रखें, जब भी आप Engine Oil चेंज करेंगे तो ऑयल का फ़िल्टर जो है वो भी चेंज करना न भूलिए। तो आई थिंक बहुत बड़ा वीडियो हो गया है, बट मेरे हिसाब से ज़रूरी था। अगर आपको रियली नॉलेज चाहिए, रियली आपका इंजन का लाइफ अच्छा चाहिए, तो नॉर्मली दस हज़ार किलोमीटर के अंदर Engine Oil को चेंज किया करें। और एक चीज़ रहती है कि Engine Oil बर्न होके जल के कम होते रहता है, तो क्वांटिटी उसका कम होते रहता है, तो ध्यान में रखिए। तो इसके लिए मिन और मैक्स लेवल के अंदर Engine Oil है या नहीं है, बार बार चेक करें। तो hope this video is helpful to you. अब ब्रांड कौन सा लेना चाहिए इसके बारे में मैंने कोई बात नहीं किया हुआ है, ध्यान में रखिए, क्योंकि ब्रांड ये बहुत सब्जेक्टिव मैटर है और काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं। ब्रांड के लिए अगर आपको चाहिए तो मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, आप ज़रूर आप कौन सा ब्रांड यूज़ कर रहे हैं और उसका क्या अनुभव है ये कमेंट्स में लिखिए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा कि Engine Oil का कौन सा ब्रांड भारत देश के अंदर यूज़ करना चाहिए। Thank you so much, bye for now.